वेल्कम एवरीवान ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है 3B फाइल करने की अभी लास्ट इट हमारे पास ड्यू है 20 अगस्त तक आपको जुलाई की 3B फाइल करनी है और जुलाई में इतने सारे GST के चेंजिस हुए थे कि कहीं मुझे डर रहे आप कुछ गलती ना कर दे एक most important relevant change मुझे लगता है कि आपको 3B भरते हुए धियान रखने की जुरूरत है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में discuss कर रहे हूँ वीडियो अच्छी लगे तो like पे subscribe पे and bell icon पे press कर दीजे चले आपको लेकर चलती हूँ 3B के तरफ good news है हमारी courses पे आपको discount offer कर रहे हैं festive discount 30% का coupon code आपको दिखी रहा है स्क्रीन पे festive 30 यह apply करना है तो जो भी course आप हमारा खरीदेंगे whether combo purchase करिए GST course, income tax course, automation of balance sheet जो भी खरीदेंगे सभी पे 30% discount आपको हम available करा रहे हैं surprises यहां पे दिये हैं उन पर आपको 30% discount offer कर रहे हैं वीडियो के एंड में करते हैं इस पे detail में discussion स्क्रीन पे मैंने ओपन करकर 3B को 3B की जो टेबल है 3.1 इसमें आपको क्या डालना होता है text जो आपकी outward का है यानि आपकी sale का और साथी reverse charge inverse apply जो आपने ऐसी purchase करी है जिस पर RCM applicable है अब आपको बताना चाहूंगी कर जोलाई 2022 से वैसे तो GST में एंड नंबर ओफ changes applicable करे गए बट एक change बहुत important है सभी businessmans को affect कर रहा है GTA की service mostly persons use करते हैं और GTA पर पहले एक exemption हुआ करती थी 1500 रुपीज एंड 750 की limit वाली वो exemption गवर्मी ने 18 जुलाई से remove कर ली यानि अब वो exemption अब लेबल नहीं है अब आप GTA से अगर एक रुपे की भी service लेते हो तो आपको उस पे tax पे करना है या तो GTA अगर FCM में बैठा है opt करके तो फिर तो GTA आपको tax charge करके देगा पर अगर उसने charge नहीं किया that means वो RCM में cover है आपको RCM में 5% का GST लगाना है ठीक है तो आप अपनी सारे जितने भी GTA के बिल नहीं आपके पास मंत में आये हैं जुलाई में 18 जुलाई के बाद वाले उठा लो और देख लो कितनी बिल्स पर आपकी RCM पर लाइबल टी बन रही है वो यहाँ पर enter कर लो ठीक है क्योंकि यह text भरना आप बिल्कुल मत धुलना बाद में consequences ज़्यादा आ जाती है अब आपको ध्यान रखना है 15 और 750 की exemption अब नहीं रही ठीक है एक तो आप यहाँ पर इसका impact आ जाएगा यह language चेंज होनी है अभी नहीं हुई है हो सकते next month हो जाए तो आपने इसका खास ध्यान रखना तो छोटी सी वीडियो मेजरली मैंने इसलिए बनाए क्योंकि बहुत सारे बिजनसे से इंपक्ट और अभी भी awareness नहीं है तो आवेर करने के लिए दूसरे लेगो को एक तो वीडियो को जादा से जादा शेयर कर दिया करें ताकि सभी बिजनसमान इनसे अवेर हो सकें और साथी एक 3B में नई टेबल आई है 3.1.1 यह सभी के लिए अपलिकेबल नहीं है यह उनके लिए अपलिकेबल है जो e-commerce operators के साथ जुड़के काम करते हैं जो e-commerce operators के साथ जुड़के services देते मेजर ली 95 वाली services में कवर ठीक है यह मैं अपनी एक वीडियो में कवर कर चुकी हूं यहां भी आपको बता देती हूं कि जो person section 95 की supplies करते हैं जैसे example है अगर आपका रस्क्रा है और आप Zomato के साथ सब्सक्राइब को इसके पार्ट नंबर वन में डुपली कैसे नहीं करनी है जो अमाउंट आपने 3.1.1 टेबल में डालना है तिक है लेर हो गया तो इन चीजों को आपको 3B में ध्यान रखना है हमारी website studyvery.com पे आपके लिए magazine भी हम एवरी मांथ अवलेबल कराते हैं अगस सेंट आपको extra discount दे रहें तो आप अपनी knowledge को improve करना चाहते हैं एडवांस करना चाहते हैं हमारे courses का benefit लीजे courses कौन से अवलेबल है GST का detailed course है income tax का detailed course है balance sheets बहुत सारी आप बनाते हो तो automation of balance sheet का course आप ले सकते हो दिन combo अवलेबल है और 99C जल्दी ही financial year 21, 22 की है आप अवलेबल हो जाएगी तो हमारे सभी courses का benefit लीजे festive offer consume करे festive 30 coupon apply कर ले जब आप ये course अपने cart में डालने उसके बाद एक coupon apply कर लेंगे तो आपको मेलेगा 30% का additional discount हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो like करना और हमारे YouTube चैनल पर आपको community page में हम polls भी share करते question पूछते हैं आप से जिसमें आप interactively participate करते हूं हम बहुत सारी short वीडियोस भी upload करें हैं तो इनका भरपूर benefit लीजे thank you for watching bye bye झाल